Hello everyone, welcome back to our channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और चार ढक्कनों का क्या यूज़ करने वाली हूँ मैं गैस स्टोव में, ये देखने के लिए आपको वीडियो वॉच करनी पड़ेगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और काफ़ी काम की है। घर में पड़े चार बेकार ढक्कनों से गैस की कितनी अच्छी बचत और गैस को हम कैसे सुरक्षित रख सकते हैं। तो आज की वीडियो ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और आई होप आपको पसंद भी आएगी। चलिए बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम अपने पहले टिप्स की तरफ, जो कि है ना इस तरह के लेडीज़ पर्स को लेके या फिर जेंट्स के पास भी पर्स होते हैं, उनके वॉलेट्स होते हैं जो लेदर टाइप के हैं, उन्हीं लोग उन्हीं को लेकर है। फ्रेंड्स क्या होता है, इसे यूज़ करते करते ना इसकी जो चमक है वो कभी-कभी डल सी हो जाती है या फिर रखे रखे भी लेडीज़ पर्स का हो जाता है, या फिर नॉर्मल भी आप पर्स यूज़ कर रहे हैं ब्लैक कलर होता है तो आपको पता नहीं चलता है कि ये गंदा है। बट जब आप इसे क्लीन करोगे ना मेरे इस तरीके से, ज़रा सा वैसलीन लेके आप टैप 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 कर लोगे और उसके बाद किसी कॉटन से जब रब करोगे ना, फिर आप डिफरेंस देखोगे कि इस काले से पर्स में जो बिल्कुल गंदगी दिखाई नहीं दे रही थी, कितनी गंदगी निकलती है, प्लस इसमें ना बहुत अच्छी शाइन आ जाती है। ऐसा लगता है आपने नया खरीद के लाया है। और इससे क्या होता है, हमारा जो बैग होता है उसकी सेल्फ लाइफ भी जल ज़्यादा हो जाती है और वो जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो बीच-बीच में आप अपने पर्स को लेदर वाले या रेगजिन वाले इस तरीके से जब क्लीन करोगे तो आप देखोगे आपका जो पर्स है वो लंबे समय तक चलेगा और उसमें शाइन भी बहुत अच्छी आएगी और क्लीनिंग भी हो जाती है। आप देख सकते हो बिल्कुल भी इसमें डर्ट नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन जब मैंने इसमें क्लीन किया ना तो ब्लैक ब्लैक सा मिट्टी धूल सब दिखाई दिया। अभी आपको मैं दिखाऊंगी, ये देखिए आप। तो ये छोटी सी टिप्स थी जो बहुत ज़्यादा काम की थी। आप भी इसे ट्राई करना और अपने घर के जो बैग्स हैं उन्हें क्लीन करना। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने सेकेंड टिप्स की तरफ। आई होप आपको ये वाली टिप्स पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है कपड़ों को लेके। फ्रेंड्स हम अक्सर मशीन में जब कपड़े वॉश करते हैं ना तो कई तरह के कपड़े उसमें डालते हैं, red blue green yellow. But क्या होता है, हमें कभी-कभी ना ये डर लग जाता है कि कहीं इन कपड़ों में अगर रंग छूटा तो हमारे सारे कपड़े ख़राब हो जाएंगे, हमारी सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप कपड़े वॉश करें, स्पेशली आपको जब डर लगे कि हाँ इन कपड़ों का रंग जाने वाला है, तो आप इसमें थोड़ा सा मिला लीजिए नमक। और नमक मिलाने से फिर क्या होगा, आपके कपड़ों का जो रंग है ना वो बिल्कुल नहीं जाएगा और वो सुरक्षित रहेंगे और उसमें चमक भी आ जाएगी। तो है छोटी सी टिप्स बट बहुत काम की है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपने कोई न्यू कपड़ा लिया है ना, अगर उसका रंग जा रहा है तो आप उसे पहले एक दिन पहले नमक में भिगा के रखिए। बट आप अगर रेगुलर वॉश कर रहे हो और आपको डर है तब भी, भी आप इस तरह से नमक मिला के जब कपड़ों को वॉश करोगे तो आप देखोगे आपके कपड़े में शाइन भी आएगी और कलर भी नहीं निकलेगा और कलर और पक्का हो जाता है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स को लेके। तो नेक्स्ट टिप्स है फ्रेंड्स हम ले, हमारे नेल्स को लेके। फ्रेंड्स हम सारी चीज़ों की क्लीनिंग तो करते ही हैं, बट अपने नेल्स का करना हम अक्सर भूल जाते हैं। और जो नेल्स हैं हमारे डल से हो जाते हैं, येलो से हो जाते हैं। मोस्टली बहुत सारे लोग नेल पेंट से रेगुलर लगाते हैं, तो आप देखते होंगे उनके नेल्स भी येलो से हो जाते हैं, शाइन उसमें नहीं रहती है। तो आप क्या कर सकते हो, जो कोलगेट होता है वाइट वाला स्पेशली, उससे अपने नाखूनों को लगा लगा के रखिए और जो खीरा होता है उससे आप इसको रब करिए। खीरा नहीं भी है तो भी आप डायरेक्ट टूथपेस्ट को भी रब करोगे ना तो आप डिफरेंस देखोगे, आपका जो नेल, जो आपके नेल्स हैं ना वो बहुत अच्छे क्लीन हो जाते हैं। और हफ्ते में एक से दो बार आपको ये प्रोसेस ज़रूर करना चाहिए। और वैसे भी हमें फ्रेंड्स नेल पेंट जो है वो रेगुलर नहीं लगाना चाहिए, बीच में हमें एक आध दो दिन का गैप करने के बाद ही हमें नेल पेंट यूज़ करने चाहिए। तो ये मैंने क्लीन कर लिया और नेल्स मेरे काफ़ी अच्छे क्लीन हो गए हैं। तो ये वाली टिप्स भी आप ट्राई कर सकते हो। बीच बीच में आप इस तरीके से अपने नेल्स को क्लीन कर सकते हो। बच्चों के जो नेल्स होते हैं ना, बच्चों के नेल्स में भी काफ़ी गंदगी घुस जाती है, तो आप उनके नेल्स को भी इस तरीके से क्लीन कर सकते हो, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है मेडिसिन बॉटल को लेके। फ्रेंड्स मेडिसिन की जो बॉटल है अक्सर हम जर्नी में जब लेकर जाते हैं तो हमें ये डर लगा रहता है कि इसमें से कहीं लीकेज ना हो, और होता भी है, मोस्टली होता ही है, क्योंकि ना इसको हम कैसे भी पैक करें थोड़ा बहुत दवाई गिरती है और हमारा जो पर्स है, जो बैग है, उसके कपड़े हैं, सब ख़राब हो जाता है और वेस्टेज अलग से होता है। तो उसके लिए बस आपको छोटा सा टिप्स अपनाना है। आपको लेना है रबर बैंड और यहाँ बीच में आपको ना इसके रबर बैंड लगा देना है, ठीक है। रबर बैंड लगाने के बाद आप देखोगे एक पतली सी ग्रिप रेडी हो जाएगी और जो हमारा ढक्कन है ना वो बहुत अच्छे से उसमें बैठ जाता है। और आप कितना भी दवाई को इधर उधर रखो, बिल्कुल भी जो मेडिसिन है वो नहीं गिरती है और आपका जो बैग है, जो कपड़े हैं वो सुरक्षित रहता है। तो छोटा सा हैक है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और जर्नी में जब आप लेके जाओगे तो बेफिक्र आप इसको कहीं भी रखो, आपके कपड़ों में नहीं गिरेगा, मेडिसिन्स नहीं गिरेगा। तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है ये, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। I hope आपको पसंद आई होगी ये छोटी सी टिप्स भी। चलिए बढ़ते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो कि वो भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। ये वाला रबर मेरा टूट गया था तो मैं आपको दूसरा रबर लगा के दिखा रही थी, तो शायद ये वाली क्लिप डबल से ऐड हो गई है थोड़ी सी, तो इस तरीके से आप लगा सकते हो, ठीक है। ये देखिए कितने अच्छे से ये हमारा थोड़ा नीचे हो गया, इसको आप बीच में आप सेट कर लेना, फिर ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए आप एकदम अच्छे से सेट हो गया है। अब अब ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। आप कहाँ भी इसको रखो, कहीं भी रखो, कोई तो ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं फ्रेंड्स, बहुत काम की होती हैं और हमारे समय और पैसे की बचत भी करती हैं। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और कौन सी वाली आपकी फेवरेट है ये भी मुझे बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट यूज़फुल टिप्स की तरफ जो हमें डेली ज़रूरत पड़ती है। फ्रेंड्स, हम कभी भी डेली कुछ चीज़ें बनाते हैं ना और जब उसमें हम स्पून वगैरह रखते हैं तो आप देखते होंगे वो गिर जाता है, फिर बार बार से हमें उसे निकालना पड़ता है। तो इसके लिए आपको बहुत छोटा सा हैक करना है, यही रबर वाला ही हैक करना है। आपको एक रबर ले लेना है और रबर को ना इस तरीके से स्पून में लपेट लेना है। जब स्पून में आप लपेट लोगे तो इसमें एक ग्रिप रेडी हो जाएगा। फिर आप कहीं भी इस स्पून को कितने भी डीप बर्तन में रखोगे ना इस तरीके से, ये देखिए सेफली रहेगा और गिरेगा नहीं। अदरवाइज़ बार बार ये नीचे गिर जाता है और हमें उठाना पड़ता है। तो कितना अच्छा ये यूज़फुल हैक है। हम जब भी, भी भजिए पकौड़े बनाते हैं तो ये दिक्कत आती ही है। तो आप ये टिप्स को ट्राई करोगे ना तो आप बहुत अच्छे से अपने काम को कर पाओगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ जो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। फ्रेंड्स, आज की सारी टिप्स ना बहुत ही ज़्यादा काम की है, आपकी कौन सी फेवरेट है ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं प्याज कट कर रही हूँ। प्याज आपको पता ही है फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है हमारे लिए, चाहे वो क्लीनिंग के लिए हो चाहे वो किसी भी चीज़ के लिए हो। तो प्याज को मैं इसलिए कट कर रही हूँ फ्रेंड्स, ये हैक आपको बताना था। जब भी आप कहीं छुट्टी में जा रहे हो, वेकेशंस पे जा रहे हो, या फिर नॉर्मली आप घर में आपके गैस रात को सोने से पहले गैस स्टोव में आपको ये डर है कि कॉकरोचेस वगैरह आते हैं या कीड़े मकोड़े आते हैं, तो आप क्या कर सकते हो ना, प्याज को गोल गोल कट करके अपने गैस स्टोव पे रख सकते हो। स्पेशली ये वाला तब ज़्यादा यूज़फुल रहता है जब हम कहीं बाहर छुट्टियों पे जाते हैं तो हम देखते हैं घर में छिपकली कॉकरोच वगैरह बहुत हो गए हैं। तो आप अगर गैस स्टोव के पास प्याज को इस तरीके से कट करके रख दोगे तो आप देखोगे कीड़े मकोड़े सब इसके स्मेल से दूर भाग जाएंगे और आपका घर बहुत गंदा नहीं होगा, कीड़े मकोड़ों से बहुत ज़्यादा नहीं भरेगा। तो ये वाला हैक इसलिए यूज़फुल है क्योंकि प्याज की जो स्ट्रॉन्ग स्मेल है ना उससे छिपकली, कॉकरोच, चूहे सभी भागते हैं। तो इसीलिए ये वाली टिप्स जब भी आप छुट्टी वगैरह में जाएँ ना तो ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा आप नॉर्मल भी घर में अगर आपके घर में ज़्यादा कीड़े मकोड़े कॉकरोच हैं तो आप रात में ये वाला स्टेप फॉलो करोगे तो आप देखोगे कुछ दिनों के ऐसे यूज़ करने के बाद आपके घर से चूहे वगैरह कॉकरोच छिपकली सब भाग जाएंगे। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है, इसे ज़रूर ट्राई करना। और प्याज जो है ना बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है। चलिए बढ़ते हैं फ्रेंड्स अब नेक्स्ट टिप्स की तरफ जो गैस को ही लेकर है और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स क्या होता है हमारे घरों में जब इस इस तरह के प्लास्टिक के मोस्टली डब्बे होते ही हैं और इसके ढक्कन को हम आ, कभी यूज़ करते हैं कभी फेंक देते हैं, बट इसका ढक्कन का बहुत अच्छा यूज़ मैं आज आपको बताऊंगी। अब जैसे कि वैनिश का है तो इसके ढक्कन थोड़े बड़े बड़े हैं, तो इस ढक्कनों को हम क्या कर सकते हैं, इसे देखिए मैंने गैस के नीचे ही रखा हुआ था, तो इसको आप गैस स्टैंड के नीचे रख सकते हो। इससे क्या होता है ना, गैस वगैरह जब आप खसकाते हो तो आवाज़ नहीं आती है, प्लस ना एक एक स्टैंड का काम ये करता है और खसकाने में इधर उधर करने में क्लीनिंग करने में बहुत ईजी हो जाता है।
तो जो भी स्टैंड के साइज़ का ढक्कन हो आपके घर में आप उसे यूज़ कर सकते हो। सेम स्टेप फ्रेंड्स, आप मिक्सर जार जो होता है, मिक्सर जो होता है उसके नीचे भी आप इस तरीके के छोटे ढक्कन के स्टैंड्स रख सकते हो। तो देखिए कितना अच्छा हमने ढक्कन का यूज़ कर लिया। आई होप आज की वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। यूज़फुल लगे तो like, share, comment and subscribe. And thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.